लगातार हो रही बरसात के बाद कोटा बेरा से चंबल नदी में छोड़े गे पानी से दोलपूर जिले में चंबल अब खत्रे के निसान को पार गर गई है पानी चड़ने के बाद राजा खेडा इलागे के करीब 25 गाओं में बाड के हाला तुद्पन हो गया है और कई गाओं बाड से प्रभावित लग रहे हैं शेतर के महनपूर, चिलपूरा, अंडवा, पूरानी बुंडा, संकरपूरा, गोपालपूरा गाओं जो चंबल की नारे बसे हैं उनका मुख्याले से संपर्ख तक तूट गया है प्रशासंद वारा गाओं के लोगों को बाहर निकाल कर अन्य इस्थानों पर पहुंचाने का बंदुवस्त किया गया है वही सेना ने भी अपना मोर्चा खोल दिया किसी प्रकार की जनहानी ना हो इसको लेकर लोग अपने गरों को खाली करके सुरक्षित इस्थानों पर चले गए है लेकिन कुछ लोग हैं जो अबी भी अपने गरों में डटे हुए हैं कई ग्रामिनों के कई पसु भी पानी में डूब चुके हैं और गाओं में चारों तरफ पानी ही पानी हो गया है सेत्र का निरक्षन करने पहुँचे विदायम, रोहित बोहरा ने पीडित लोगों के लिए बोजन और पाने के व्यवसता की है ताकि पानी में फसे लोगों को राहत मिल सके जिला प्रसासन ने चिकिचा विभाग के करमचारियों, पटवारी और ग्रामसेवों को मुस्तेद रहने के लिए कहा है